दुनिया में लोगों का आवागमन इतना ज़्यादा बढ़ चुका है कि समय की बचत के लिए अक्सर लोग अब इन प्लेनों की मदद लेते हैं। एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए टेक्नोलॉजी और आधुनिकता भी इतनी बढ़ चुकी है कि लोग पल भर में हवाई जहाजों की मदद से सात समंदर तक की दूरी कुछ ही घंटों में तय कर लेते हैं। लोगों की इसी आवागमन की पूर्ति के लिए ही इन प्लेनों का इस्तेमाल किया जाता है। पर जैसे जैसे लोग आधुनिक की ओर बढ़ रहे हैं, आवागमन बढ़ रहा है। उसी के साथ इन प्लेनों की क्रैश होने के हादसों की रफ्तार भी बढ़ रही है। आज के समय में न जाने कितने प्लेन हादसे कुछ ही दिनों के अंतर में हो जाते हैं। अक्सर आप इन हादसों के बारे में सुनते ही होंगे, पर क्या आप जानते हैं कि यह प्लेन हादसे क्यों हो जाते हैं? आखिरकार इन प्लेन के क्रैश होने के पीछे की क्या वजह रहती है? आइए दोस्तों, इस वीडियो में इसे थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। बढ़ते हैं आज के वीडियो में आगे। आप तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। प्लेन हादसों के बारे में एक चीज़ तो हमेशा कॉमन रहती है, प्लेन की लैंडिंग और प्लेन का टेक ऑफ़ यही दोनों वक्त ऐसे होते हैं जिस वक्त सबसे ज़्यादा प्लेन हादसे की संभावना रहती है। यह दो वक्त पायलट के लिए सबसे ज़्यादा नाजुक होते हैं। इन्हीं दो क्षणों के लिए पायलट को अपनी पूरी स्किल झोंकनी पड़ती है। इसके अलावा अगर प्लेन के क्रैश होने की वजह पर बात करें तो सबसे पहले कारण में मौसम का तेज़ी से बदलना शामिल होता है। कई बार कुछ ऐसे क्षेत्र में जहां मौसम तेज़ी से बदलता है, ऐसी पहाड़ी वाले इलाकों में मौसम के कारण पायलट को प्लेन को नेविगेट करना मुश्किल हो जाता है। रनवे पर लगी हुई नेविगेटिंग लाइट्स भी नहीं दिखाई देती। कई बार कोहरे के कारण इस वजह से भी रनवे की सही जगह पर प्लेन लैंडिंग नहीं कर पाते और ऐसी जगह पर रनवे के आसपास कई खाई और पहाड़ियां भी होती हैं, जिस वजह से यहाँ प्लेन हादसे हो जाते हैं। इसके बाद अगर प्लेन हादसे का कोई खास कारण बनता है तो वह एक बेहतर रडार और स्किल्ड स्टाफ न होने का कारण होता है। आप सभी जानते हैं कि विमान से संपर्क करने के लिए रडार की मदद ली जाती है। रडार विमान से निकलने वाली तरंगों को कैप्चर कर बताता है कि कौन सा प्लेन कितनी ऊंचाई और किस जगह पर है। इसी तरह से एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल के बेहतर स्टाफ न होने की वजह से भी विमान हादसे हो सकते हैं। हवाई जहाज़ में बैठा हुआ पायलट एयरपोर्ट पर एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल रूम से संपर्क करता है, जिससे उसे प्लेन को लैंड करने के निर्देश मिलते हैं। उसी से उसे यह पता चलता है कि प्लेन को किस रनवे पर और कब लैंड कराना है। एयर ट्रैफ़िक कंट्रोलर के निर्देश के बिना वह रनवे पर लैंड नहीं कर सकते। कई बार एयर ट्रैफ़िक कंट्रोल के गलत निर्देश की वजह से भी विमान हादसे हो जाते हैं। अगर यह सब कुछ बेहतर होता भी है तो इसके बाद एक बहुत खास चीज़ की कमी प्लेन हादसों की वजह कई बार बन जाती है। दोस्तों, कई बार इन प्लेन की मेंटेनेंस अच्छी नहीं की जाती है। ज़्यादा पैसे कमाने के लालच में बिना मेंटेनेंस के ही यह प्लेन लगातार कई घंटों तक हवा में उड़ान भरते रहते हैं, जिसकी वजह से इन प्लेन में ऐसी कई खामियाँ होती हैं जिनको दूर नहीं किया जाता। बाद में इन्हीं खामियों की वजह से प्लेन ऐसे बड़े हादसों का शिकार हो जाते हैं। प्लेन हादसा होने की वजह में खराब एविएशन रिकॉर्डर को भी माना जाता है। एयरक्राफ्ट के ऑपरेशन और प्रोडक्शन में इन्हीं एविएशन अथॉरिटी का हाथ होता है। कई बार कुछ जगहों की एविएशन अथॉरिटी बहुत खराब होती है, जिसके चलते विमान हादसों की संभावनाएँ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अभी हाल में हुए नेपाल के पोखरा में जो विमान हादसा हुआ, उसके पीछे भी यही वजह बताई जाती है। ऐसा कहा जाता है कि खराब मौसम और एविएशन अथॉरिटी के करप्ट होने की वजह से नेपाल में यह प्लेन हादसा हुआ। नेपाल के खराब एविएशन रिकॉर्डर की वजह से यूरोपीय कमीशन ने नेपाली एयरलाइंस पर कई देशों में उड़ान भरने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा रखा है। फ़िलहाल विमान हादसों में कारणों की वजह बहुत छोटी होती है, पर इन छोटी सी गलतियों का खामियाजा काफ़ी बड़ा भुगतना पड़ता है। आज के समय में वैसे प्लेन्स में कई एडवांस टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है, जिसके चलते विमान हादसे पहले से काफ़ी कम हुए हैं, लेकिन फिर भी कई बार विमान हादसे कुछ खास कारणों की वजह से ही हो जाते हैं। फ़िलहाल दोस्तों, आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।